Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी JSA के बारे में, यानी कि Job Safety Analysis के बारे में। अब देखिए, आपको नाम से पता चल रहा होगा ये जो रिलेटेड है वो रिलेटेड है जॉब से, ठीक है। आप कोई भी वर्क अगर कर रहे हैं तो उसको safety के साथ करेंगे तभी तो वो काम ठीक से हो पाएगा ना। अब safety कैसे मेंटेन करें, जब हम एनालाइज करेंगे कि जो भी हम काम करने जा रहे हैं उसमें कितना रिस्क है, तो अगर ये हम एनालाइज कर लेंगे तभी हम उसे रिमूव कर पाएंगे और जो भी जॉब हम कर रहे हैं, जो भी काम हम कर रहे हैं उसे safety के साथ कर पाएंगे, ठीक है। तो कोई भी काम को करने से पहले JSA करना बहुत ज़रूरी है, यानी कि Job Safety Analysis करना बहुत ज़रूरी है। उसी के बाद हम किसी भी वर्क को आगे कर सकते हैं। अब JSA क्या होता है? JSA यानी कि Job Safety Analysis हमें पता चल गया, ठीक है। अब इसमें हम करते क्या हैं JSA में? तो JSA में हम करते हैं, सिर्फ इसमें ये करना होता है आइडेंटिफाई hazards. हमें hazards जो हैं वो आइडेंटिफाई करने हैं, यानी कि कितने खतरे हैं, कितना खतरा है उस जगह पे काम करने में, और कंट्रोलिंग रिस्क, और रिस्क को कंट्रोल करना, ये एक्टिविटीज़ JSA में की जाती हैं, ठीक है। ये जो एक्टिविटीज़ हैं ये safety डिपार्टमेंट की तरफ से कराई कर जब की जाती हैं, मतलब उसमें क्या होता है, ब्रोक डाउन करना होता है किसी भी चीज़ को एक स्टेप बाय स्टेप किया जाना, मतलब किसी भी काम को एक स्टेप बाय स्टेप करना, ये इस काम होता है JSA का, ठीक है। अब जब हम रिस्क जो है रिस्क देख लेंगे, उसमें कंट्रोलिंग रिस्क करेंगे, उससे पहले रिस्क असेसमेंट तो करना पड़ेगा ना, हमें देखना तो पड़ेगा कि क्या क्या खतरा है, ठीक है, और कितने कितने लेवल तक रिस्क हो सकता है यहाँ पे, फिर हम उसे कंट्रोल करेंगे। तो ये सारा काम होता है JSA का। जब हम JSA मेंटेन करते हैं तो उसमें ये सारी चीज़ें की जाती हैं। तो JSA के जो स्टेप रहते हैं उसमें यही होता है, पहले हमें आइडेंटिफाई रिस्क करनी होती है कि क्या-क्या रिस्क इसमें हो सकती हैं, हैजार्ड आइडेंटिफाई करना होता है, ठीक है। अब जो भी हैजार्ड हमने देखा, ठीक है, अब मान लीजिए कोई लैडर पे चढ़ा है एक इंसान काम करने के लिए, लैडर बीच में ही है, नीचे कोई सपोर्ट नहीं है, ऊपर से उसने हेलमेट नहीं लगाया, तो हमें साफ दिख गया इसमें कितना खतरा है, ठीक है। मान लीजिए कोई हाइट पे वर्क कर रहा है, अब वहाँ पे गार्ड रेल्स नहीं लगी हुई हैं, ठीक है, टो रेल्स नहीं लगी हुई हैं, तो अब ये तो हमें दिख गया ना अब ये हज़ार्ड है। अब रिस्क कितना लेवल हो सकता है उसमें वो हमने देखा। आप उसे एलिमिनेट करने के लिए क्या करेंगे, उस इंसान को बताएंगे और जो भी वो वर्क कर रहा है उसे केयरफुली करे, इस तरीके से। तो हमने क्या किया, हज़ार्ड आइडेंटिफाई किया, रिस्क असेस किया, वहाँ से पता करा हमने, ठीक है। अब हम उसे रिस्क जो है उसे एलिमिनेट करेंगे, कंट्रोल करेंगे, ठीक है। उसके बाद जो भी हमने JSA बनाए हैं, किसी भी काम को करने के लिए JSA बनाए हैं, तो क्या करेंगे, उसका एक डॉक्यूमेंटेशन प्रिपेयर करके रखेंगे कि इस तरीके से ये काम किया जाएगा। इसका Job Safety Analysis ये है कि इस तरीके इस काम को अगर इस तरीके से किया जाएगा तो ये सेफली हम कर सकते हैं।
अब देखिए JSA ज़रूरी क्यों है, JSA job safety analysis क्यों नेसेसरी है इसकी? इसलिए ज़रूरी है कि कोई भी काम अगर हम कर रहे हैं अपने वर्क प्लेस पे तो हम वहाँ देख सकें कोई भी काम है, कोई भी टास्क हमें दिया गया है या कोई भी चीज़ हम कर रहे हैं उसको हम सेफली करें। अब सेफली कैसे करेंगे? तभी करेंगे ना जब हमें उसका हज़ार्ड आइडेंटिफाई करेंगे कि इसमें कितना खतरा है, रिस्क हटाएंगे, कंट्रोल करेंगे, वहाँ के रिस्क जो है कंट्रोल करेंगे, ठीक है, रिकवरी मेजर्स कंट्रोल करेंगे, ठीक है। मान लीजिए किसी को अगर काम करते वक्त चोट लग गई तो ये तो हमारे लिए बुरा होगा ना, तो JSA अगर हम करते हैं तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। इससे क्या बेनिफिट हुआ हमारा कि हम जो भी काम को कर रहे हैं उसको एक तरीके से कर रहे हैं। कोई भी काम अगर तरीके से किया जाएगा तो क्या होगा, वो एक्सीडेंट जो होना है वो नहीं हो पाएंगे। अब मान लीजिए कोई सामान उठा रहा है, अब वो सामान को ठीक तरीके से नहीं उठा रहा है, ऐसे ही उठाए जा रहा है, तो उसकी बॉडी को हार्म हो सकता है ना। तो जो भी चीज़ वो उठा रहा है उसको एक तरीके से अगर वो उठाएगा, है ना, तो उसमें क्या है, उसको प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इसलिए JSA की ज़रूरत पड़ी। JSA अगर हम बताया मैंने जैसे कि अभी कि job safety analysis इसका नाम ही है कि किसी भी काम को करने से पहले उसकी चीज़ें जान लेना, ठीक है, तो इसलिए इसकी ज़रूरत है, ठीक है। अब इंस्ट्रक्शंस क्या होंगे JSA कंडक्ट करने के, ठीक है, तो इसमें क्या होगा, जो भी आप काम करने जा रहे हैं किसी भी चीज़ के लिए तो आपको उसे एक्सप्लेन करना होगा कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, इससे आपकी जो भी ये आप बना रहे हैं JSA, इससे क्या बेनिफिट होगा, क्या-क्या चीज़ें अच्छी हो सकती हैं, ठीक है। टास्क को परफॉर्म करने से पहले सबको उसके बारे में, सभी एम्प्लॉयज़ को उसके बारे में अवेयरनेस होनी चाहिए कि ये वर्क आपको इस तरीके से करना है, तभी तो वो कर पाएगा ना। जो भी आपने JSA बनाया, अगर उसे पता होगा इस JSA के अकॉर्डिंग आपको ये वर्क इस तरीके से करना है, तभी तो वो उसको कर पाएगा ना। तो सारे एम्प्लॉयज़ को उसमें इन्वॉल्व करना ज़रूरी है, ठीक है। जो भी आप टास्क परफॉर्म कर रहे हैं वो उन्हें पता होना चाहिए और फिर उसके बाद पता करना चाहिए कि ये काम अगर इस तरीके से हो रहा है तो कितनी safety इसमें मेंटेन हो रही है, ठीक है। तो जब आप वो JSA इम्प्लीमेंट करेंगे, मतलब उस काम को अगर आप लगाएंगे, JSA को उस तरीके से उस काम पे लगाएंगे, तो वो जो है कितने परसेंट एक्सीडेंट्स रोक रहा है और कितने सेफली आप वर्क कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें हमें पता चल पाएंगी, ठीक है। तो इसलिए ये इंस्ट्रक्शंस हैं कि अगर आप कोई भी JSA बना रहे हैं, जो भी आप करने जा रहे हैं, तो उसे एक्सप्लेन करें कि आप किस तरीके से करेंगे, क्यों करेंगे। उसके बाद सभी लोग को पता होना चाहिए कि इस तरीके से हमें इस JSA को परफॉर्म करना है, कोई भी वर्क हमें इस तरीके से करना है, ठीक है। तो ये JSA कंडक्ट करने का इंस्ट्रक्शंस ये हैं।
ठीक है, अब JSA करने से क्या बेनिफिट होगा? देखिए JSA करने से अगर हम JSA अप्लाई करते हैं अपनी जॉब पे, अपनी वर्क प्लेस पे, तो इससे क्या होगा, हम अपने वर्क प्लेस पे अपने प्रोसीजर को इम्प्रूव करेंगे, जॉब हमारी सेफर रहेंगी, सेफ रहेंगी और इजी रहेंगी, कोई भी काम करने जो भी है वो आसान हो जाएगा और सेफ हो जाएगा, ठीक है। और इसका मेन गोल क्या होता है? मेन गोल यही होता है कि सबको सबको पता होना चाहिए। वैसे तो ये सारा काम सेफ्टी डिपार्टमेंट का होता है, पर अगर हम उनको इस तरीके की मीटिंग्स में इन्वॉल्व करेंगे तो उनको भी समझ आने लगेगा कि हम किस तरीके से हज़ार्ड जो है आइडेंटिफाई कर सकते हैं, कैसे कंट्रोल कर सकते हैं और कैसे सबको सेफ रख सकते हैं, ठीक है। तो JSA जो है job safety analysis से हमें ये सारे बेनिफिट मिल सकते हैं। तो ये जो है वर्क प्लेस पे करना बहुत ही ज़रूरी है और लोग करते भी हैं। जो भी वर्क प्लेस है वहाँ पे JSA बनाए जाते हैं, उनके अकॉर्डिंग काम किया भी जाता है, उसी के तरीके से वर्क परमिट उन्हें दिए जाते हैं कि कोई भी काम को आपको इस तरीके से करना है। तो ये JSA जो है ये टोटली जो भी वर्कर काम कर रहे हैं उनके लिए होता है कि अगर वो काम करते वक्त उन्हें कोई चोट ना लगने पाए और काम जो है वो भी हो जाए, ठीक है। तो इस तरीके से हम एक्सीडेंट्स को रोक सकते हैं, होने वाले एक्सीडेंट्स को रोक सकते हैं। तो ये मैंने आज आपको JSA के बारे में बताया, job safety analysis के बारे में। So thank you.